बजट को लेकर के विपक्ष की ओर से उठाए जा रहे सवालों पर बीजेपी के सहयोगी AJSU सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी का बयान सामने आया, जहाँ उन्होंने कहा कि बजट में सभी पिछड़े राज्यों को ध्यान में रखा गया है। AJSU सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी ने बजट को लेकर के हेमंत सरकार को घेरा, जहाँ उन्होंने कहा कि राज्य सरकार केंद्र सरकार की ओर से दिए गए पैसे को खर्च नहीं कर पाती है।
मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का पहला बजट निर्मला सीतारमण ने पेश किया। हमारे साथ बातचीत करने चंद्रप्रकाश चौधरी जी हैं, AJSU के सांसद हैं। चौधरी जी, ये बताइए, बजट तो पेश हो गया, तीसरा काल का काल का पहला बजट, लेकिन विपक्ष कह रही है ये तो सरकार बचाने के लिए बजट है ये।
नहीं, देखिए, विपक्ष का काम है और जिस प्रकार से बजट पेश आया, संतुलित बजट आया है और आम लोगों के लिए और विशेष ख्याल रखा गया है और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत हो, इस पर ज़्यादा फोकस किया गया।
ये भी विपक्ष कह रही है कि देखिए, खास तौर पे अगर अन्य बजट की बात करें, अन्य सालों की बजट की बात करें तो चुनावी राज्यों पर विशेष खासकर ध्यान दिया जाता है, लेकिन जाता था, और इस जो इस ये बजट आया है इसमें सिर्फ दो राज्यों को तवज्जो दिया है। झारखंड में भी विधानसभा का चुनाव है, क्या लगता है कि झारखंड को मिला है बजट कुछ?
नहीं नहीं, रेलवे में काफ़ी अच्छा बजट मिला है और रेलवे में हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का बजट झारखंड को मिला है और झारखंड का भी विशेष ध्यान रहा। और मैं तो कहूँगा हर घर नल जल योजना का बजट है, जो पुराना बजट हम लोग केंद्र सरकार के द्वारा दिया गया राज्य सरकार को, राज्य सरकार अभी तक तो खर्च नहीं कर पा रही है। जैसे हमारा कहना है कि यदि खर्च हो जाए फिर डिमांड हो, तो यदि उस पर कम कमी हो तो हम लोग कह सकते हैं, लेकिन जो हम लोगों का बजट दिया हुआ है, जो बजट झारखंड के विकास के लिए का है, जल संसाधन में हो और कई एक चीज़ में दिया हुआ है, लेकिन अभी तक खर्च नहीं कर पाया है, ना यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट, ना किसी तरह का कुछ। राज्य सरकार की लापरवाही है। हमारा, हमारे ओर से सुझाव राज्य सरकार को रहेगा कि आप जो भी बजट दिया गया उसका खर्च आप करें और केंद्र सरकार से जितना बजट है आप ले सकते हैं, केंद्र के ओर से कहीं कोई रोक नहीं है।
आप तो खर्चे की बात कर रहे हैं, लेकिन वही हेमंत सरकार तो सीधे तौर पे कह रही है कि देखिए किस तरीके से झारखंड को जो है वो बेगाना कर दिया गया, चुनावी साल है फिर भी ध्यान नहीं दिया गया।
नहीं, नहीं। हेमंत सोरेन सरकार को लूट के लिए छूट नहीं दिया जाएगा, क्योंकि केंद्र सरकार का बजट का जिस प्रकार से खास करके आप देखिए प्रधानमंत्री सड़क योजना में कितना बड़ा घोटाला हुआ है, तो इस पर कार्रवाई भी हुआ, आलमगीर आलम साहब मंत्री जी जेल भी गए, पैसे भी पकड़े गए। तो इस तरह से भारत सरकार की कई एक योजनाएं हैं, आप, आप देख लीजिए। आप हर घर नल जल योजना में जिस प्रकार से टेंडर घोटाला हुआ और भारत सरकार की योजनाओं में जो हम लोगों ने राज्य सरकार को दिया, उन सारे चीज़ों में घोटाला छुटके हुआ। और हम तो यही कहेंगे कि इस पर प्रधानमंत्री जी संज्ञान ले, जांच करें और जो भी दोषी अधिकारी है, जो भी पदाधिकारी हैं, जो भी कार्यपालक अभियंता या इंजीनियर्स हैं, उस पर कार्रवाई करना चाहिए।
आपने लूट की बात की, चाहे रघुवर सरकार की बात हो या हेमंत सरकार की बात हो, झारखंड में ही लूट का क्यों खजाना बनता है? तमाम, चाहे हेमंत की बात कर लें तब भी वो लूट, हेमंत सरकार रघुवर सरकार पे आरोप लगा रहे थे उस समय कि देखिए उस समय लूट हुआ, तो लूट झारखंड में ही क्यों होता है?
देखिए, इस तरह से नहीं, जो सामने दिखाई देता है, आप देखे ही होंगे कि भी राज्य सरकार के द्वारा किस प्रकार से हुआ है, कोयला चोरी खुलेआम हुआ है। आज तक अभी लोगों को बालू तक नहीं मिल पा रहा है, बालू में भी हुआ, पत्थर किस प्रकार से घोटाला हुआ, जो जांच हो रहा है तो सब लोग पकड़े जा रहे हैं। मैं तो कहूँगा कि रघुवर सरकार रहे या कोई भी सरकार रहे, किसी को भी लूट की छूट नहीं, यदि है दोषी है, चाहे कोई भी रहे, उस पर कार्रवाई होना चाहिए।
बिल्कुल, तो ये चंद्र प्रकाश चौधरी हैं। देखिए, नाराजगी बिल्कुल हुई थी मोदी कैबिनेट के विस्तार के बाद, झारखंड से जरूर ये आवाज़ें आई थी कि झारखंड को तवज्जो नहीं दिया गया, लेकिन हालांकि बजट को लेकर बता रहे हैं कि बिल्कुल संतुष्ट हैं, जो भी बजट पहले भी दिया गया वो राज्य सरकार खर्च नहीं कर पा रही है और हेमंत सरकार को लूटने के लिए बजट नहीं दिया जा सकता, ऐसा चंद्र प्रकाश चौधरी कहना है। वीडियो जर्नलिस्ट प्रेम शंकर के साथ अमित चौधरी, न्यूज नेशन, दिल्ली।